Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं syed सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
सरकार ने किस महाकवि की तपस्थली का मौजूदा नाम महमूदपुर को बदलकर परासौली करने की मंजूरी दे दी है? इसका सही जवाब ऑप्शन ए सूरदास। दोस्तों, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में मथुरा के गोवर्धन तहसील के निकट स्थित महमूदपुर गांव का नाम अब आधिकारिक तौर पर बदलकर परासौली कर दिया गया है। ये गांव महाकवि सूरदास की कर्मस्थली के रूप में विख्यात है। सूरदास ब्रज राजस्थली विकास समिति परासौली मथुरा पिछले चार दशक से गांव का नाम बदलने की मांग कर रही थी और अब ये नाम बदल दिया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से किस टीम ने भारत के पूर्व हॉकी कोच हरेंद्र सिंह को अपना कोच नियुक्त किया है? इसका सही जवाब ऑप्शन सी अमेरिकी पुरुष हॉकी टीम ने। तो दोस्तों, आपको बता दें, भारतीय हॉकी टीम के पूर्व प्रशिक्षक हरेंद्र सिंह को अमेरिकी पुरुष टीम हॉकी टीम का नया कोच बनाया गया है। हरेंद्र को साल 2012 में द्रोणाचार्य अवार्ड भी मिल चुका है, जो कि एक सर्वश्रेष्ठ अवार्ड है भारत में खेलों के लिए। वे 2017 से 2018 तक भारत की सीनियर टीम के कोच रहे हैं। इसके अलावा भारत की महिला टीम को भी वो प्रशिक्षण दे चुके हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक सूचना।
हमारी वेबसाइट JagranJosh dot com पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दिया है? इसका सही जवाब ऑप्शन बी दो लाख रुपए। आपको बता दें कि आरबीआई ने जो पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट होती है उसको बढ़ा दिया है। आरबीआई ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ाकर अब दो लाख रुपए कर दिया है। यह राहत आरबीआई ने तत्काल प्रभाव से दे दी है। मौद्रिक नीति में केंद्रीय बैंक ने डिजिटल पेमेंट्स बैंक को बड़ा प्रोत्साहन दिया है और गौरतलब है कि पेमेंट बैंक काफ़ी समय से डिपॉजिट लिमिट बढ़ाने की मांग कर रहे थे। इससे पहले सरकार ने डिपॉजिट इंश्योरेंस लिमिट को पाँच लाख रुपए तक बढ़ाया था। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। भारत और किस देश ने 8 अप्रैल 2021 को सीमा पार से फैलाए जाने वाले आतंकवाद सहित आतंकवाद के तमाम रूपों की निंदा की है? तो ऐसे कौन से देश हैं? तो एक तो भारत हो गया और एक हो गया मालदीव। तो भारत और मालदीव ने 8 अप्रैल को सीमा पार आतंकवाद समेत दहशतगर्दी के सभी स्वरूपों की पुरजोर निंदा की है और सतत तरीके से इस समस्या से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने की ज़रूरत बताई है। आपको बता दें कि दोनों देश भारत और मालदीव ने इस बात की आवश्यकता भी बताई है कि सभी देश तत्काल सतत सत्यापन योग्य कार्रवाई करें ताकि उनके नियंत्रण वाले किसी क्षेत्र का इस्तेमाल दूसरों पर आतंकवादी हमलों के लिए ना इस्तेमाल किया जा सके। तो बढ़ते हैं अब अगले सवाल की तरफ। सवाल है कि सीआरपीएफ शौर्य दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब ऑप्शन सी 9 अप्रैल। आपको बता दें कि हर साल 9 अप्रैल को पूरे भारत में सीआरपीएफ शौर्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2021 में छप्पनवां सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया जा रहा है। सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी 9 अप्रैल 1965 को पाकिस्तान के खिलाफ कच्छ के रण में 34 पाकिस्तानी सैनिकों का सफाया उसने किया था। ये पहली बार था जब पूर्ण रूप से पैदल सेना की टुकड़ी ने पाकिस्तान की सेना के विरुद्ध सफल लड़ाई लड़ी है और इस लड़ाई के दौरान सीआरपीएफ के छह जवानों में ने अपनी जान जो है वो गंवा दी थी, वो शहीद हो गए। और इन बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि देने के लिए शौर्य दिवस को हर साल चिन्हित किया जाता है। बढ़ते हैं अब अगले सवाल की तरफ। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शन बी संजीव कुमार सही जवाब। आपको बता दें वरिष्ठ IAS अधिकारी हैं संजीव कुमार। उन्होंने 7 अप्रैल 2021 को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एएआई के अध्यक्ष के तौर पर पदभार संभाल लिया है। और संजीव कुमार महाराष्ट्र कैडर के 1993 बैच के IAS अधिकारी हैं। पहले महाराष्ट्र सरकार के राज्य आयुक्त जीएसटी के तौर पर भी तैनात थे। एएआई ने अपने अध्यक्ष के तौर पर इनकी नई भूमिका के बारे में ये कहा है कि कुमार जो हैं वो एआई के संगठनात्मक लक्ष्यों जैसे कि विश्व स्तर की विमानपत्तन अवसंरचना और सर्वश्रेष्ठ सुविधाओं के साथ साथ दुनिया में अग्रणी हवाई नेविगेशन सेवाएं उपलब्ध करवाने के प्रयासों का नेतृत्व करेंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है दोस्तों कि जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया का शुभारंभ जो है वो किसने किया है? तो इसका जो सही जवाब है तो तो ऑप्शन डी स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन जी, उनके द्वारा किया गया है। आपको बता दें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं सात अप्रैल 2021 डॉक्टर हर्षवर्धन। तो आप सभी जानते हैं उन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया का शुभारंभ किया है। ये बहुहितधारक पहल अनमाया भारत के आदिवासी समुदायों के स्वास्थ्य और पोषण को बढ़ाने के लिए विभिन्न सरकारी एजेंसियों और संगठनों के प्रयास को बढ़ावा देगी। केंद्रीय मंत्री ने वरिष्ठ नेताओं को कोविड नाइन्टीन के समान ही टीबी के रोग के लिए जागरूकता बढ़ाने का आह्वान किया है। उन्होंने ये भी उल्लेख किया है कि जनजातीय समुदायों में प्रचलित अन्य महत्वपूर्ण बीमारियों जैसे कि सिकल सेल रोग, मलेरिया, एनीमिया, कुपोषण या फिर इससे निपटने के लिए पूरा प्रयास किया जाएगा। तो इस तरह की कई बीमारियों के बारे में भी बात की गई। बढ़ते हैं अब अगले सवाल की तरफ। तो वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, निम्न में से किस संगठन ने मिसाइल सिस्टम के उत्पादन में निजी क्षेत्र की कंपनियों को भागीदार बनाने की अनुमति दी है? इसका सही जवाब डीआरडीओ। आपको बता दें आप में से बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन कहते हैं डीआरडीओ को, और इसने निजी क्षेत्र की कंपनियों को मिसाइल प्रणालियों के विकास और उत्पादन में इसके साथ काम करने की अनुमति दी है। ये घोषणा विकास व उत्पादन भागीदारी कार्यक्रम के तहत की गई है। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना होगा। सवाल है, केंद्र ने किस राज्य के लिए 670 करोड़ रुपए की 14 सड़क परियोजना को मंजूरी दी है? आपके ऑप्शंस झारखंड, बिहार, उड़ीसा या फिर पश्चिम बंगाल। आप अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें JagranJosh डॉट कॉम।